दोस्तों मैं आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों आज हम इस वीडियो में ग्रेस ऑगट की एक important short story the Green Leaves के ऊपर बात करेंगे। आज हम इस वीडियो में दोस्तों Green Leaves जो शॉर्ट स्टोरी उसका समरी देखेंगे, टाइटल Significance देखेंगे और Themes के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसका बेल आइकन को प्रेस करके और क्वेश्चन क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's begin. दोस्तों ये जो शॉर्ट स्टोरी है the Green Leaves, यहाँ पे दोस्तों जो मेन कैरेक्टर है उसका नाम है न्यागर। अब दोस्तों क्या होता है कि जो न्यागर है वो जब आ, सो के उठता है तब उसको कुछ पैरों की आवाज़ सुनाई देता है। तब वो जब उठता है उस आवाज़ को सुनकर, उस उठने के बाद वो देखता है कि उसके पास उसका वाइफ नहीं है, मतलब दोनों एक साथ सो रहे थे, लेकिन उठने के बाद देखता है कि बेड में उसका वाइफ नहीं है। उसके बाद वो देखता है कि घर का जो दरवाज़ा है, घर का जो गेट है, सब कुछ खुला है। तो ये देखने के बाद न्यागर का थोड़ा स्ट्रेंज लगता है और वो उठ के बाहर जाकर अपने आप को एक जो पेड़ों के पीछे छुपा लेता है और देखता है कि कुछ स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल, एक स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल के पीछे पूरा जो विलेज के जितने भी लोग हैं वो भाग रहे हैं। तब उसको पता चल जाता है कि ये कैटल थीव्स है जिसने उसका कैटल को चोरी किया है। तो वो भी क्या करता है, वो अपना स्टिक और क्लब लेता है और उनके पीछे भागना शुरू कर देता है। और जाते जाते दोस्तों जो वो जो चोर थे, जो थीव्स थे, वो अपना रास्ता बदल लेते हैं और वो रिवर की तरफ जाते हैं। तो उनके पीछे पीछे पूरा विलेज के लोग भी जाते हैं और विलेज के लोग एक जो चोर है उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो भाग जाता है। एक जो थीव होता है वो भी भाग जाता है और लास्ट में वो देखते हैं कि एक थीव जो है वो, एक चोर जो है वो नीचे सो रहा होता है। तो उसके बाद वो विलेजर्स मिलकर उसको बहुत ही मारते हैं जब तक वो मर नहीं जाता। और इतना मार खाने के बाद वो जो चोर है वो बहुत ही अनकॉन्शियस हो जाता है और सबको लगता है कि वो जो थीव है वो मर गया है। उसके बाद दोस्तों जो विलेजर्स है वो ये ठीक करते हैं कि नेक्स्ट दिन सुबह वो जो चोर है जिनको जिसको उन्होंने मारा था उसको बरी करेंगे, कबर देंगे। अब दोस्तों ये एक्चुअली ये जो चोर है ये मरा नहीं था, ये एक्चुअली ड्रामा कर रहा था मरने का, क्योंकि जो विलेजर्स है वो उसको बहुत ही मार रहे थे। तो उसके बाद क्या होता है कि वो लोग ठीक करते हैं कि नेक्स्ट दिन आकर उसको बरी करेंगे। तो सब लोग अपने घर में चले जाते हैं। लेकिन दोस्तों जो न्यागर होता है जब वो घर में पहुंचता है तब उसके अंदर बहुत ही लालच होता है। वो ये सोचता है कि वो जो चोर है उसके पास शायद बहुत ही पैसा होगा, तो वो ठीक करता है कि वो फिर से उस चोर के पास जाएगा, क्योंकि वो तो मर चुका है और जितने भी पैसे मिलेगा या फिर कुछ मिलेगा तो वो चोरी कर लेगा। यहाँ पे दोस्तों हम देख सकते हैं कि न्यागर कितना लालची है, हालांकि वो पैसे वाला था लेकिन उसके अंदर एक लालच था। तो वो जब जाता है उस चोर के पास, तो जाने के बाद वो देखता है कि चोर सोया हुआ है। तो वो जब उसके नेक के सामने एक बैग दिखता है, वो जब वो बैग लेने की कोशिश करता है। तब वो जो चोर है वो उठ जाता है और उठने के बाद न्यागर को एक किक मारता है, सॉरी किक एक ब्लो मारता है, मुक्का मारता है और उसके बाद जो न्यागर है वो अनकॉन्शियस हो जाता है। और वो चोर क्या करता है, न्यागर न्यागर को कोई आ, एक Green Leaves में, कुछ Green Leaves में कवर करके वो भाग जाता है। तो नेक्स्ट दिन जो क्लैन का जो लीडर होता है वो लिलियो, वो आता है और सबको बताता है कि एग्जैक्टली क्या हुआ था। तो जब उसके बाद पुलिस वुलिस सब आते हैं और ठीक करना होता है कि पुलिस जो है वो उस डेड बॉडी को आ, आपका पोस्ट मॉर्टम के लिए लेके जाएगी, लेकिन बाद में उनको पता, जब वो Green Leaves को हटाते हैं तब वो देखते हैं कि वो चोर नहीं है, वो न्यागर है। और उसके बाद जाकर उनको सब कुछ पता चलता है कि चोर ने न्यागर को बाद में मारकर भाग गया और यह न्यागर का बॉडी है। यहाँ पर दोस्तों इस शॉर्ट स्टोरी का जो समरी है वो एंड होता है। दोस्तों अगर हम इस शॉर्ट स्टोरी के टाइटल के ऊपर बात करें कि इस टाइटल का क्या Significance है, दोस्तों इसको, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो किया हुआ है, तो मैं इस वीडियो में उसके विषय में बात नहीं करूँगा। आप उस वीडियो को देख सकते हैं, मेरे चैनल पे अवेलेबल है, तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम थीम की बात करें कि इस शॉर्ट स्टोरी में कितनी इंपॉर्टेंट थीम है, तो सबसे पहले दोस्तों जो इंपॉर्टेंट थीम है वो है ग्रीड, मतलब ला, लाल लालचपन, ठीक है। क्योंकि हम देख सकते हैं कि किस तरह से जो न्यागर था वो लालची था, मन, उसको लगा कि चोर के पास बहुत ही पैसा है, तो वो लालच में आकर ही अपना खुद का डेथ का वो कारण बना। दूसरा जो थीम है वो है वायलेंस। हम देख सकते हैं किस तरह से इस शॉर्ट स्टोरी में एक स्मॉल पॉइंट में एक वायलेंस को भी दिखाया गया है, जो चोर के साथ जो विलेजर्स का जो हाथापाई हुआ वो एक वायलेंस हम कह सकते हैं। तीसरा जो थीम है वो है जेंडर। जेंडर भी एक इम्पोर्टेंट थीम है इसमें, क्योंकि हम देख सकते हैं कि पूरा इंसिडेंट में जो मेन मेल है, जो पुरुष है, उनको ही डोमिनेंट दिखाया गया है, वुमेन का कोई रोल नहीं है। उसके बाद तो जो इसके बाद तो थीम आता है वो है कॉलोनियलिज्म, क्योंकि दोस्तों ये जो शॉर्ट स्टोरी है तब लिखा गया था, मतलब इसका जो सेटिंग है तब लिखा गया था जब अफ्रीका में कॉलोनियलिज्म था, ठीक है। तो ये दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट थीम है इस शॉर्ट स्टोरी का। तो thank you so much. तो आज के लिए इतना, गुड बाय, चलिए स्वस्थ रहिए।